पूजय गुर्देव तिगानासत बाबा सावल्शा महराज पूजय गुर्देव महंत बाबा प्रेंदाजी महराजी के पावन अशीरवात से तिगानासत बाबा सावल्शा महराजी की ओर से चार जुनको विशाल बंडारे का युजन किया गया है जिसमें हमारे हरिद्वार स प्रम शर्दे प्रम गुर्देव महराज नरेंजनी खाड़ा के पिठा दिश्वर स्वामी कलाशानन जी महराजी रोत तक पहुंच रहे हैं और उनका हमने भगय स्वागत करना है आगे का प्रोग्राम पुझे गुर्देव हमारे महामड लेश्वर रागवंदर भारती जी म गुर्दे वह गुर्देव महेश्वड़ा गुरुसाक्षा प्रम रहमतस्माई शरी ही गुरुवे नुहां प्रम पुझनिये प्रमादानिये प्रम अंदनिये टिगाना सत्बाबा सावल चाहरी महराज बाबा प्रेम दास धाम बड़े हर्शो उलास के साथ टिकाना बाबा सावलचा की ओर से महंत बाबा मदनशाम महराजी की आशिरवाद से हमारे निजनी पुठा धिश्वर शिरी शिरी एकजाराठ आचारे महामर धिश्वर स्वामी के लाशन अंद गिरीजी महराज रोहतक में पदा रहे हैं जिनके साथ हमें देश के परमुख परमुख नेतागंड मंतरीगंड प्रसी समाज से भी और हमारे आशनम के सभी भग्त सब यहां पहुँच रहे हैं चार तारिक को शाम को सबा तीन बजे महराज जी सापरा टोटेक्स पर पोचेंगे जहां से स्वामी शंकरा नंजी महराज 101 गाड़ियों के साथ महराजी का स्वावत करते हुए डोब में विवानी रोड़ पर स्थित आशनम जो 9 दिवान कारा चल रहा है वहां लेकर पहुँचेंगे वहां पहुँचने पर यग्या का योजन दखा गया है यग्या के बाद वहां से हमारी 300 वक्तों की और गाड़ियां जो महराजी को लेकर सभी को लेकर वहां से 4 वज़े रवाना होंगी जो मदनवाल धिंगडा के अंदर पहुचेंगी जहां पर श्री प्रेम मंदल संकृतन दवारा श्री रादारमन दवारा और रादानाम दवारा सभी संकृतन मंदल होंगे जिसमें बजन किरतन किया जाएगा वहां पहुचकर महराजी अपने आश्री वाल वचन देंगे सभी देश के परमुक परमुक नेता गन्मी महां पहुंच रहे हैं मैं आश्रम की तरफ से सभी रोतक वासियों को हर्याणा वासियों को और जहां जहां तक हमारे आश्रम से जुड़ोई भगत हैं और सभी जन्ता को निमंतर्बू देना चाहता हूँ कि आप इस पुन्यक के कारह में पहुँचें इस कारह के अंदर बाबा मलंद शाजी स्वामी आननसुप जी महराज बाबा हरपाल दासी महराज बाबा गोरोशाजी महराज एमम अनेकों संत इस कारह करम में अपना आश्रवा दे रहे हैं और सभी संत जो है इस समागा में हैं इस कारह करम के और इस कारह करम को संजोने के लिए हमारी सभी वक्त यहां पर इकठा हुए हैं इन सभी वक्तों के सयोग से वक्तों के प्यार से वक्तों के भाव से ये इस कारह करम को रखा गया है मैं पुरे सभी वक्तों को सभी रोतक वासियों को हर्याणा वासियों को मैं सब को निमंतर न देता हूँ कि चार तारिफ शाम को चार से साथ सत्संग का योजन मंडारा रखा है आप सभी मदनदार धिंगडा और डाइटियाई में पहुंचे आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद ओब नमोना रहें स्वागत के लिए स्वामी शंगरानन जी सापला से सो गाड़ीयों के साथ वाईपास से जजर बाईपास होते हुए भाली चोक से अशोका होते हुए आई टी आई के अंदर मदलना धिंगना में की काफिला पहुचेगा जहां जोर शोर से सभी रोतकवासी आश्रम के सभी भग महराजी का और सभी यहां पहुचने वाले परमुक विक्तियों का तैद दिल से और खूब उनका स्वागत करेंगे उनका वेलकम करेंगे